टीवी रेयलिटी शो बिग बॉस में एक बार फिर से शालीन और चीना का प्यार परवाद चड़ रहा है जहां बीते कुछ दिनों से ये देखा गया कि दोनों ही कंटेस्टेंट एक दूसरे से बात ना करने का दिखावा कर रहे थे वहे कल रात दोनों को ही एक दूसरे के ना सिर्फ करीब बलकि एक दूसरे का हमदर्थ बनता देखा गया है हाली में जहां टीना दत्ता और शालीन बरनाट के बीच एक जोड़ दान लड़ाई देखने को मिली थी इसके बाद दोनों की दुश्मनी को लेकर सोशल मेडिया पर काफी कुछ आने लगा था लेकिन अब बिग बॉस 16 के घर से एक ऐसी खबर सामनी आई जिसके वज़े से एक बर फिर से दोनों ही बिच्छडे दोस्त एक हो गए हुआ कुछ ही हों कि जब टीना और शालीन एक दूसरे से बात नहीं कर रहे थे तब सभी के साथ साथ बिग बॉस को भी ये बिचैनी थी कि दोनों के भी चल क्या रहा है वहीं बीते दिनों बिग बॉस ने कनफेशन रूम में टीना को बुला कर ये बताए कि उनका पेट पिछली 24 गंटों से ना जुखालत में है और ये उनके लिजा न ज़रूरी है तबी टीना इमोशनल हो गई और कनफेशन रूम से बाहर आते ही रोनी लगी जिसके बाद शालीन ने टीना को समभालने के साथ साथ उनकी हिम्मत बनते दिखाई दिये इन दोनों के दोस्ती होने के बाद बिग बॉस से भी रहा नहीं गया उन्होंने भी दोनों को कनफेशन रूम में बुलाया और पूछा दोनों दुबारा दोस्त के ऐसे बन गए लेकिन इसका कोई साथ जवाब उन्हें नहीं मिल पाया जिसके बाद बिग बॉस दोनों से ये जानना चाहते थी कि पैच अप रियल ही ये फेक लेकिन इसका भी कोई क्लियर जवाब मिलता दिखाई नहीं दिया बिग बॉस ने भी दोनों का नीजी मामला है कहकर बाहर की बाद घर ना बताने की हिदायत देते हुए वहां से जाने को कह दिया अब आपको दोनों के दोस्ते रियल लगती है फेक हमें कमेंट बॉक्स में लिकर ज़रूर बताएं फिलाल इस रिपोर्ट में इतना ही ऐसा ही अपने फेवरेट शो के अपडेट के लिए फॉलो करे हमारा चैनल मीडिया दर्बार एंटर्टेन्मेंट धन्यवाद